वेलकम स्टुडेंट्स अगरी जब चैप्टर नौ है चैप्टर नाइन जो है सितोशन घास अस्थलो में जीवन यह आपका जियोग्रफीका है तो आज हम आपको बताएंगे कि सितोशन घास अस्थलो में जो है सितोशन प्रदेश जो है और वहां के घास भरी अस्थल है उसका वहां का जीवन क्या है इसमें तरह तरह के जो है खेती घास के बारे में और उनके वहां के जीवन यापन के बारे में बताएंगे तो चलते हैं हम देखते हैं कि यहाँ पर जैसे कि आप देख पर है यहां सा स्टाट कित होती है आपका ठीक है उसमें आप देख पा रहे हैं कि वन घास अस्थल और काटे दार ज़ड़ियां पृत्वी के एक बहुत बड़े हिस्से में फैली हुई है देखो वन जो है घास है घास अस्थल है कटीली जाडियां है ये धरती के बहुत शारे हिस्सों में फैले हुए है जिन छेत्रों में काफी अधीक बर्षा होती है उनमें वन आमतोर पर पाये जाते हैं यहां बताया गया है कि जहां पर बर्षा अधीक मात्रा में होगी वहां जंगल भी जादा होगा जिन छेत्रों में शमान भर्षा होती है उनमें घास स्थल पाये जाते हैं जहां पर जो है घास एक नॉर्मल लेवल में होती है तो वहां पर घास जादा मात्रा में उपचते हैं और जिन छेत्रों में समाने से भी कम बर्षा होती है उनमें कटीली जाडिया पाए जाती है अब आपको पता चल गया होगा कि जंगली जो छेत्र होते हैं वहां खुब बर्षा होती है जहां उससे कम बर्षा होती है वहां घास जादा होगा और जहां पर कम से कम बारिश होती हो ठीक है वहां पर आपकी कटिली जाणिया पूगेगे ठीक है तो घास अस्थल उष्ण कटिवंधिये और सितोशन कटिवंधिये दोनों सित्र में पाए जाते हैं विशेश कर महाद्वीव के भीतर भूभाव में अब यहां पर देखें आपके पास एक टॉपिक्स आ रही है प्रेयरी हम जानेंगे कि प्रेयरी क्या अब जैसा कि यहां पर बताया गया है आप देख पा रहे हैं अपने बुक में तो प्रेरी है क्या ठीक है इसमें लिखा है अवस्थिती यानि उत्री अमेरिका की सितोशन घास अस्थलों को प्रेरी के नाम से जाना जाता है आपको पता हो गया कि अमेरिका की उत्री सितोशन जो घास अस्थल है उसे प्रेरी के नाम से जाना जाता है प्रेरी एक फ्रेंच सब्ध है जिसका अर्थ है घास के मैदान अत्वा घास अस्थल ये घास अस्थल मेसी सीपी नदी के पश्चिम में तता पुर्व में रौकी परवत के बीच इस्तित है उत्तर अमेरिका के ग्रेट लेक प्रेयरी की पुर्व दिशा में है प्रियरी घास अस्थल शंजुक्त राज अमेरिका और कनाडा की कुछ भागों में फैले हुए हैं अमेरिका में मेसी सीपी नदी की सहायक नदियां और कनाडा में सास के च्वान नदी की सहायक नदियां प्रियरी छेतर में भचती है प्रेयरी छेत्र पूर्व में सम्तल और पश्ची में लगवग 500 मीटर उचा है ये अतिधीक विक्सिक्रीशी छेत्र है अब हम जानेंगे कि यहां की जलवायू क्या है जलवाय यहां की क्या है टिक है जलवायू तो महाद्वीव के भीतर भूभाग में इस्तित होने के कारण प्रेरी घहां सस्थलों में चरम तापमान वाली जलवाय होती है इसमें 20 डिग्री सेल्सेस तापमान के आसपास ग्रिस में रीतु काफी लंबे समितक रहती है और शर्दियों में तापमान माइनस 20 डिग्री सेल्सेस तक पहुँच जाता है वर्षा समान्य होती है जो घांस की ब्रिधी के लिए आदर्श है चीनुक एक गर्म सुस्क पवन का नाम है जो सीत रीतु में रौकी परवत की पुर्वी धालाज से होकर बहती है जिससे कम समय में ही तापमान बढ़ जाता है और वर्ष विखलने लगती है यही कारण है कि इसे वर्ष खाने वाले पवन के नाम से भी जाना जाता है उसके बाद आप देख पा रहे हैं नेक्स टॉफिक है प्राकृतिक वणश्पति एवं वन्ने जीब यानि यहाँ पर प्राकृतिक वणश्पति के बारे में और वन्ने जीब जो होते हैं उसके बारे में यहाँ बताए गई है जैसे लिखा है प्रेरीग हांस अस्थल में लंबे व्रिक्ष नहीं पाए जाते जो प्रेरी घांस प्रदेश है अस्थल है वहाँ पर लंबे लंबे लेक्ष नहीं पाईज आते पश्मी भाग की तुल्ना में इसके पुर्वी भाग में धीक बर्शा होती है जिससे पुर्वी भाग में दो मीटर तक मूची घांस उगती है जबकि तुलनात्मक रूप से सुख्ष पश्मि भाग में घांस की उचारी कम होती है इस छेत्र में सितोशन प्रणपाति छेत्र श्रीनी के व्रिक्ष जैसे की सर्पत जिसको बिलो की नाम से भी जानते हैं उगते हैं अब यहां का देखें आपका भूप में दिखाया गया है कि यहां जो है वाईशन यह भैस की प्रणपाति है अब प्रेरी कुत्ता यह कुत्ता है देखवा रहा है आप मवेशी मुख रूप से दूद उत्पादम प्राप्त करने के लिए ही पाले जाते हैं पश्मी भाग में भेडों को उन और मांस के लिए पाला जाता है इन प्रदेशों में पाएज आने वाले अन्य जन्तों में कायोट लोमडी खरगोश और पेरी कुत्ता के नामों लिखनी है यह छित्र विशाल मवेशी फाउं के लिए प्रशित है जिन्हें रैंज कहा जाता है योरॉप के लोगों के आगमन से पूर्व प्रेरी वाईशन अमेरिका अमेरिकी भैशों का घर माना जाता था किन्तु अंदाधून सिकार के कारण वाईशन अविलुप्त हो गये हैं अब यहाँ पर दिखाया गया है लोगों का जीवन ये तो हमने जगलों के बारे में जानेंगे अब यहाँ पर थोड़ा लोगों का जीवन के बारे में हम जानेंगे ठीक है और उनके आस पास जो छेतर में रहते हैं तो संजिक्त राज अमेरिका में प्रेरी प्रदेशों को रास्ट का अन्न की टोक्री कहा जाता है यानि संजिक्त राज अमेरिका종 के जो प्रेरी प्रदेश है उसको सबसे अच्छा यानि राष्ट का अन्य जो का टोकरी का हजाता है यानि हर चीज़ यहां अच्छी उपज देती है संजुक्त राज अमेरिका में गेहूं की आधी से अधीक फसल यहां पैदा होती है यह विश्व का सबसे बड़ा मक्का उत्पादक छेतर भी है फशलों को अदल बदल करूगाने के लिए खेतों को अलग-अलग हिस्तों में बाट कर खेती की जाती है मृदाप अपरदन को कम करने के लिए समोच रेखिये जुताई अत्वा पट्टिदार जुताई की जाती है इस छेत्रों में आलू, सोयावीन और कपास आधियन फसलोग्यू गाय जाती है अधिकान स्खेत काफी बड़े अखार के हैं जिन में अधिक क्रीश यंत्रों जैसे की कमबाइन, हार्वेस्टर, ट्राक्टर, थ्रेशर आधिका प्रियोग करकी खेती की जाती है यह जो है आपका अधुनिक क्रीश यंत्रों की नाम दिये हुए है अनाज का भंडार बड़े बड़े अस्टील के बर्तदों में किया जाता है जिनहें सीलो कहते हैं देखो यहाँ पर बताया गया है कि अनाज का बड़े बड़े अस्टील के बर्तदों में जिया स्टोर किया जाता है उशे सीलो कहते हैं गेहूं के अतिधीक उत्पादन के कारण प्रेरी को विश्व का ध्यानगार भी कह जाता है धानrogार मतलब है कि वहां पर धन ध्यान की भरपूर है देरिव द्योग लोगों का एक अन्य प्रमुख व्यवसाय है विशाल रैंचों में मवीसियों के रहने और चरगा हुँ दोनों विवस्था होते हैं डेरी उद्योग और व्यापक अस्तप्रक्रीसी के कारें विशेशक शिकांगो कन्यासास और निब्रासका में खादे प्रसंस करण उद्योग को बढ़ा मिला है कनाडा के प्रेरी प्रांतों में एलवर्टा सस्काट विचेवन आदि प्रांत सामिल है कनाडा में वीनिवेग को प्रेरी के प्रदेश द्वार्भी के नाम से भी जाना जाता है लोहा और कोईला जैसे खनीज पदार्थों की उपलब्धता परिवहन की समूचित विवस्था और इन छेत्रों में पाईज आने वाले पांच विशाल शीलों के कारण इस छेत्र में उद्योग दंदे खूब विख्षित हुए हैं अलांकि इस छेत्र में जनसंख्या काफी कम है किन्तु शडकों और रेल मार्गों का तेधीग विख्षित नेटवर उपलब्ध है प्रमुक शहरों और पत्तनों तक भारी माल की दुलाई नदी माल शेकी जाती है संजक्तराज अमेर्का के प्रमुक शहर है सिकांगो, डेनवर, मीनिया, पोलिस और इंडो, इंडियानो, पोलिश कनाडा के प्रमुक शेतर हैं, बीनिपेग, सस्त कातोन, कैलगरी और एड्मॉन नटन, ये कुछ कनाडा के शहरों का नम दिया हुआ है नेक्स टॉपिक आप देख रहा है वेल्ड, ये वेल्ड क्या है, ये भी जानेंगे हैं, ठीक है, वेल्ड तो वेल्ड घां सस्थल, अफ्रीका के दक्षनी भाग में श्तित है, ये सितोशन घां सस्थल है, जो मकर एखा के आसपास श्तित है एग हां सस्थल उचे पठार परस्तित है, जिनकी उचाई 600 मीटर से 1100 मीटर तक है, ये पुर्व में ड्रेकस वर्ग परवतों से और पश्री में कालाहारी रेगिस्तान सिखिरा है दक्षन अफ्रीका का अधिकतर भाग पठारी है, जिसका ढलान पुर्व से पश्रिम में है, उत्री पुर्वी पठार जिसकी उचाई लगभग 1600 मीटर है, उच वरिड के नाम से जाना जाता है इस घां सस्थलों में लिम पोपो और औरेंज नामक नदिया बहती है उसके बाद यहां की जलवाईू की बात किया जाएगा, जो आप देख पा रहा हैं, जलवाईू तो वेड की जलवाई मृदू है, जिससे यहां गर्मी में अधीक गर्मी नहीं पड़ती और सर्दियों में हलकी ठंड रहती है, यहां आउशत तापमान लगव 20 डिगरी सेलसेस रहता है सर्दिया सोस्क और 5 डिगरी सेलसेस से 20 डिगरी सेलसेस से तापमान के साथ ठंडी होती है जुलाई का महिना सबसे ठंडी का होता है इस छेत्र में 50 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर के बीच वार्षिक वर्षा होती है दिसंबर और फर्वरी के बीच महीने सबसे गर्म होती है उश्के बार आप देख पा रहे हैं अगला जो टॉपिक्स है वह है प्राकृतिक वनश्पति एवें वननेजीव इस छेत्र में काफी कम बनश्पति पाई जाती है दक्ष्मी पश्मी छेत्रों में कम बर्षा होने के कारण घांस काफी कम लंबाई के यानि बौने होते है सेस छेत्र में छोटे छोटी घास उकती है उच वेल्ड में बबूल और मारोल विरिक्ष दिखाए देते है इन घांस अस्तलों में बिवीद किस्म के जन्तु जैसे की हाथी, गेंडा, दरियाई भोडा, जिराफ, हीरन, जीवरा, मीरिनों, भेडा दी पाये जाते हैं तो यहाँ पर मीरिनों भेड का भी चित्र दिया हुआ है आप देख पा रहे हैं उसके बाद बताया गया है लोगों का जीवन, तो पशुपालन और खनन, लोगों का सबसे अधिक महत्पुन बेवसाय है खाना बदोसों की तरब पशुचारन करती हुए इधर उधर भटकने के बजाए अब यहाँ के लोग एक स्थान पर बस करवाने जिक प्रयोग हेत्पुपुश पालन करने लगे हैं यहाँ उगाय जाने वाले कुछ महत्पुन फशलों में मक्का, गेम, गन्ना और कपास है ग्राम बासियों की सबसे मुल्यवान संपत्ति पशु होती है भेडों का पालन मुख रूप से उन के लिए किया जाता है जिसका प्रयोग उनिवस्तर उद्योग में किया जाता है उमदा किस्म की उन प्राप्त करने के लिए मेरिनों परजाती के भेड़ पाली जाती है डेरी उद्योग भी काफी विक्षित है तथा पश्वों से दूध, मक्षन, पनीर आधी प्राप्त किया जाता है बेल्ड छेतर में लोहा, कोईला, सोना, मैगनीज और हीरे के विसाल भंडार है जिस छेतर में लोहा और कोईला उपलब्ध है वहाँ लोहा और श्पात उद्योग काफी विक्षित है जो हांस वर्ब सोने के भंडार के लिए तता किमबर ले हीरे की खान के लिए प्रशिद है यूरोपी उपनिविश्कू ने इन छेतरों में खनन क्रिया कलाब को विक्षित करने में अत्यधीक यूगदान दिया है तो इस तरस जो है आपने भी देखा और ये कोश जो है पाट का सारांस दिया हुआ है जो आपको objective questions और long questions के लिए भी बहुत ही importance है तो ये पाट का सार जो है ये summary आपको भी थोड़ा पढ़ लेनी चाहिए तो इस तरस जो है ये chapter आज खत्म होती है छोटी सी chapter थी तो आप जो है इस वीडियो को पूरा देखे और इसकी questions जो है आप लोग अपनी complete करेंगे ठीक है thank you